Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम इस वीडियो में करेंगे class 6 कृषि विज्ञान की इकाई एक, मृदा का भाग दो। भाग एक में हमने मृदा की परिभाषा, मृदा घटक, कणों के आधार पर मृदा का वर्गीकरण देखा और आज हम पढ़ेंगे कृषि के दृष्टिकोण से मृदा का वर्गीकरण। तो जो भाग एक है उसका वीडियो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप भाग एक वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए भाग दो शुरू करते हैं। कृषि के दृष्टिकोण से मृदा का वर्गीकरण। तो पाठ शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस पाठ के प्रश्नोत्तर का वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहां से इसके प्रश्नोत्तर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मृदा का वर्गीकरण कणों, रंगों, बनावट, जलवायु एवं कृषि आदि के आधार पर किया जाता है। मतलब कि मृदा का जो क्लासिफिकेशन हम करते हैं सॉइल का, तो उसके कण कैसे हैं, महीन हैं, मोटे हैं, दानेदार हैं, उसका रंग कैसा है, उसकी बनावट कैसी है। जलवायु और कृषि के आधार पर ही हम मृदा का वर्गीकरण करते हैं। यहाँ हम केवल कृषि के आधार पर ही मृदा का वर्गीकरण का अध्ययन करेंगे कि खेती के लिए हमको किस प्रकार की मृदा चाहिए। कृषि के आधार पर मृदा को मुख्य चार वर्गों में बांटा जाता है। पहला अधिक उपजाऊ, दूसरा सामान्य उपजाऊ, तीसरा कम उपजाऊ और चौथा अनुपजाऊ या कृषि के अयोग्य, यानी जो कृषि के लायक ना हो। तो पहला पढ़ते हैं अधिक उपजाऊ मृदा। अधिक उपजाऊ मृदा कैसी होती है? इस प्रकार की मृदा काली, काली भूरी या फिर भूरी होती है। गांव या बस्ती के चारों तरफ पाई जाने वाली मृदा भी अधिक उपजाऊ होती है। ऐसी मृदा में पोषक तत्वों एवं कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा पाई जाती है। इनमें जल एवं वायु संचार भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इस प्रकार की मृदा में रंध्र अवकाश जो हैं वो बड़े होते हैं और हवा का संचार और जल का संचार अच्छे से हो पाता है। ऐसी मृदा में पौधों के लिए आवश्यक सभी दशाएं पर्याप्त रूप से पाई जाती हैं कि किस तरह से पौधों में पानी डाला जाए, मिट्टी में जड़ें किस तरह से अच्छे से फैल पाएँ, तो ये सारी चीज़ें पौधों के लिए उपयुक्त होती हैं और हर दशा से अच्छी होती हैं। अधिक उपजाऊ मृदा की उर्वरा शक्ति बहुत अच्छी होती है। उर्वरा शक्ति यानी जो फर्टिलिटी होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। इसमें सभी फसलें सुगमतापूर्वक उगाई जा सकती हैं। इनमें जल निकास भी बहुत अच्छा होता है। अब आते हैं दूसरा सामान्य उपजाऊ मृदा। बलुई, दोमट एवं सिल्टी दोमट मृदा सामान्य उपजाऊ मृदा के अंतर्गत आती है, यानी ये तीन प्रकार की हो सकती हैं। ये मृदा भी गांव या बस्ती से थोड़ी दूर पाई जाती हैं। इनमें कार्बनिक पदार्थों एवं पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों की मात्रा अधिक उपजाऊ मृदा से कम होती है। ऐसी मृदा में उर्वरा शक्ति, जल धारण क्षमता और वायु का संचार भी सामान्य होता है। ना तो ये कहा जा सकता है कि बिल्कुल नहीं होता और ना ही ये कहा जा सकता है कि काफ़ी अच्छा होता है। इस प्रकार के मृदा में कार्बनिक खादों एवं उर्वरकों का प्रयोग अच्छी तरह से हो सकता है और उसमें अगर इन चीज़ों को डाल दिया जाए तो पैदावार भी अच्छी हो सकती है। तीसरा है कम उपजाऊ मृदा। जो मृदाएँ गाँव से दूर या फिर ढालुओं पर या निचले भागों में या फिर ऊबड़ खाबड़ स्थानों पर पाई जाती हैं, वो काफ़ी कम उपजाऊ मृदा होती हैं और इसमें बलुई, कंकरीली, रेतीली, लाल, पीली आदि ये सारी मृदाएँ आती हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कम उपजाऊ मृदा के प्रकार बताइए तो आप इनके नाम बता सकते हैं। इन मृदाओं में पानी न रुकने के कारण पौधों के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व और कार्बनिक पदार्थ नीचे की तरफ चले जाते हैं। पानी और हवा का संचार भी कम या फिर नहीं होता तो पौधों की जड़ों की वृद्धि भी अच्छी नहीं होती, उनका विकास भी अच्छे से नहीं हो पाता। इन मृदाओं में वायु का संचार समुचित प्रबंध करके, खाद व उर्वरकों का प्रयोग करके, सिंचाई आदि का प्रबंध करके अच्छी पैदावार की जा सकती है। चौथा है अनुपजाऊ या फिर कृषि के लिए बिल्कुल अयोग्य। इस वर्ग के अंतर्गत ऊबड़ खाबड़, ऊसर, बंजर एवं जलमग्न मृदाएँ जो हैं वो आती हैं। इनमें फसलें नहीं उगाई जा सकती। भूपरिष्करण, सिंचाई, खाद एवं उर्वरक का अच्छा प्रबंध एवं भूमि सुधार करके इसमें कुछ पैदावार की जा सकती है, लेकिन ये अनुपजाऊ होती है और कृषि के लिए अयोग्य होती है। ऐसी मृदा में खेती करने से किसानों को कोई भी लाभ नहीं होता। ये मृदाएँ चारागाह के रूप में प्रयोग की जा सकती हैं। अच्छी मृदा के गुण, इसमें पहला है मृदा जो है वो मुलायम होनी चाहिए और भुरभुरी होनी चाहिए। दूसरा है मृदा में जैविक पदार्थ की मात्रा अधिक होनी चाहिए। जैविक पदार्थ की मात्रा अधिक होगी तभी तो जो भी पौधे या पेड़ लगाए जाएँगे उसमें जो भी आवश्यक पोषक तत्व हैं वो उन्हें मिल पाएँगे। तीसरा है मृदा की जल धारण क्षमता अधिक होनी चाहिए। मृदा में वायु संचार अच्छा होना चाहिए, यानी जो भी मिट्टी है उसमें जो जल धारण करने की क्षमता है, जल डालो तो उसको वो अवशोषित कर सके, एब्जॉर्ब कर सके, और जो मृदा है उसमें हवा भी अच्छे से जा पाए, जिससे कि जड़ों को अच्छे से वायु मिल पाए। जल निकास की समुचित व्यवस्था भी होनी चाहिए कि जो जल डाला जाता है वो वहीं ना ठहर जाए, अच्छे से निकल सके, ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए। मृदा का जो तल है वो समान होना चाहिए, यानी वो समतल होनी चाहिए। मृदा क्षेत्र के चारों तरफ बड़े पेड़ पौधे ना हों।
आठवां है, पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों की मात्रा भी पर्याप्त हो, यानी जितनी ज़रूरत हो उतनी हो और संतुलित हो, ना कम ना ज़्यादा। मृदा में कंकड़ पत्थर ना हो, जिससे कि जो भी पेड़ हैं उनकी जड़ों को फैलने में तकलीफ़ ना हो। मृदा का रंग काला या फिर भूरा हो। और आखिरी, मृदा एवं फसलों के लिए लाभदायक जीव जंतु और सूक्ष्म जीवाणु प्रचुर मात्रा में हो। अगर ऐसा होगा तो हमारी फसल काफ़ी अच्छी होगी। अब आते हैं विभिन्न प्रकार की मृदा के गुण दोष। जैसे कि लाल मृदा के बारे में बात करें तो पहला पॉइंट है इसका, इन मिट्टियों का संगठन स्थूल रेत से दोमट तथा कुछ में मृत्तिकीय होता है। इनका गठन दोमट, रेतीली दोमट या फिर मृतिका दोमट होता है। पीएच का मान जो है वो उदासीन यानी या तो न्यूट्रल होता है या फिर हल्का अम्लीय, हल्की सी एसिडिक होती है। मृदा का लाल रंग लोहे के विसरण के कारण होता है, यानी फेरिक ऑक्साइड के कारण इसका रंग जो होता है वो लाल होता है। बालू की मात्रा अधिक होने के कारण ये हल्की होती है। इसमें बालू की मात्रा अधिक मिली होती है, इसके कारण इसका वजन जो है वो कम होता है। नाइट्रोजन फास्फोरस यानी नाइट्रोजन फास्फोरस एवं ह्यूमस की न्यूनता होती है, इसमें नाइट्रोजन फास्फोरस की मात्रा कम होती है। अब आते हैं जलोढ़ मृदा पर। पहला पॉइंट, यह मृदा कृषि उत्पादन में योगदान देने वाली है, यानी जो भी कृषि उत्पादन होता है उसके लिए ये मिट्टी काफ़ी अच्छी मानी जाती है। दूसरा, इस प्रकार की मृदा के नीचे अभेद कठोर परत पाई जाती है। तीसरा, यह मृदा नदियों द्वारा गाद बहाकर लाए जाने से बनती हैं, यानी जो नदियों में गाद होता है वो बहकर जब आता है तब इस तरह की मिट्टी जहाँ इकट्ठी होती है तो वहाँ पर ये मिट्टी पाई जाती है। यह मृदा उदासीन स्वभाव की होती है, यानी इसका जो नेचर होता है वो न्यूट्रल होता है। इस मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं कार्बनिक पदार्थों की न्यूनता होती है। नाइट्रोजन, फास्फोरस और जो भी कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा नहीं पाए जाते, कम पाए जाते हैं। अगली है लेटराइट मृदा। पहला पॉइंट, यह मृदा अति अपक्षालित होती है। दूसरा पॉइंट, यह मृदा में लोहा, अल्युमिनियम, फास्फोरस एवं ह्यूमस प्रचुर मात्रा में यानी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जबकि इस मृदा में कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटाश, नाइट्रोजन एवं क्षार यानी जो बेस होते हैं वो काफ़ी कम मात्रा में होते हैं। इस मृदा में संसजन, सिकुड़न एवं फूलने के गुण नहीं पाए जाते। यह मृदा जब सूख जाती है तो बहुत कठोर हो जाती है। और आखिरी पॉइंट, इस मृदा में अर्ध उपोष्ण जलवायु जो ह्यूमिडिटी होती है वो उसी से ये बनती है, निर्मित होती है।
लेटराइट मृदा में अगला पॉइंट है पॉइंट नंबर सेवन, यह मृदा अम्लीय होती है, यानी इसका नेचर जो है वो एसिडिक होता है। इस मृदा का रंग लाल या फिर भूरा लाल या फिर पीला लाल रंग होता है। अब आते हैं काली मृदा पर। यह मृदा गहरे भूरे काले रंग की होती है। इसका रंग तो हमने आपको बता दिया। इस मृदा में लोहा, चूना, कैल्शियम, मैग्नीशियम तथा मृत्तिका की प्रचुरता होती है, यानी अच्छी मात्रा होती है। इस मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा कार्बनिक पदार्थ की न्यूनता होती है, यानी ये मात्रा में कम होते हैं। यह मृदा स्वभाव से चिपचिपी या फिर सुघट्टी होती है। इस मृदा में सिकुड़ने और फूलने के गुण पाए जाते हैं, जो सूखने पर दरारें पड़ जाती हैं। यह मृदा काली, कपासी मृदा एवं रेगुर नाम से भी प्रचलित होती है। ये इसके नाम हैं। उत्तर प्रदेश में प्रमुख मृदाएं, यानी जो यूपी में पाई जाती हैं, वो कौन-कौन सी मृदाएं होती हैं? उत्तर प्रदेश में क्षेत्र विशेष के अनुसार विविधता पाई जाती है, यानी जो अलग-अलग क्षेत्र होते हैं वहाँ पर अलग-अलग तरीके की मृदाएं होती हैं। इनमें काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन होता है। संक्षेप में इन मृदाओं का वर्णन निम्नलिखित है। पहला, भावर एवं तराई क्षेत्र की मृदाएं। ये मृदाएं हिमालयी नदियों के भारी निक्षेपों से निर्मित होने के कारण इनमें कंकड़, पत्थर, बालू की अधिकता होती है। यानी ये हिमालय से जो नदियाँ बहती हुई आती हैं उसके साथ ये मिट्टी बह के आती है, तो उसके कारण इसमें काफ़ी मात्रा में कंकड़ पत्थर होते हैं, बालू अधिक पाई जाती है। मृदाएँ उथली तथा इनकी जल धारण क्षमता कम होती है, इसलिए इन मृदाओं में गन्ना, धान ये सारी फसलें बोई जाती हैं। दूसरा है मध्य के मैदानी क्षेत्र की मृदाएँ। तो ये मृदाएँ जलोढ़, कछारी या फिर भात मृदाओं के नाम से जानी जाती हैं। ये कांप मिट्टी, कीचड़ एवं बालू से निर्मित हैं। ये मृदाएँ बहुत गहरी और पूर्ण विकसित होती हैं। इनमें पोटाश और चूने की प्रचुरता तथा फास्फोरस और नाइट्रोजन का अभाव होता है। यानी इनमें पोटाश और चूना तो अच्छी मात्रा में होता है, मगर फास्फोरस और नाइट्रोजन नहीं होता। इन मृदाओं को पुनः दो भागों में बांटा जाता है। पहला, खादर या फिर कछारिया मृदाएं। तो ये नवीन मृदाएं होती हैं, नवीन जलोढ़ मृदाएं। इनका रंग हल्का भूरा होता है और ये छिद्रयुक्त महीन होती हैं, इनमें छेद पाए जाते हैं। चूना, पोटाश और मैग्नीशियम भी इनमें पर्याप्त मात्रा में होता है। और दूसरा है बांगर मृदाएं। ये पुरानी जलोढ़ मृदाएं हैं, इसी कारण ये परिपक्व होती हैं और अधिक गहरी होती हैं। उर्वरता कम होने के कारण उर्वरकों का प्रयोग अधिक करना पड़ता है, यानी इनमें जो फर्टिलिटी है वो कम होती है, इसलिए इसमें फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करना पड़ता है। नाइट्रोजन और फास्फोरस की भी कमी होती है। ये मृदाएं लवणीय व क्षारीय स्वभाव की भी पाई जाती हैं। कहीं-कहीं मरुस्थलीय और भ्रूण में काली मृदाएं भी पाई जाती हैं।
तो ये तो हो गई बांगर मृदाएं। दक्षिण की पहाड़ी पठारी क्षेत्र की मृदाएं कैसी होती हैं? ये मृदा चट्टानों के अपक्षय से निर्मित होती हैं, यानी चट्टानें टूटकर टूटती हैं तभी ये जो मिट्टी है बनती है। बुंदेलखंड क्षेत्र में से ये बहुतायत में पाई जाती हैं। ये लाल, परवा, मार, राकर तथा भौंटा प्रकार की होती हैं। तो ये तो हो गए मृदा के प्रकार और ये पार्ट समाप्त हो गया। इसके प्रश्नोत्तर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको हर पार्ट के प्रश्नोत्तर की अपडेट्स मिलती रहें। धन्यवाद।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।